जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. लगता है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ये भूल गए हैं कि मीडिया को दिए जाने वाला विज्ञापन की राशि का भुगतान जनता के टैक्स के पैसे से होता है।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
तभी तो 16 दिसंबर को मुख्यमंत्री ने मीडिया को विज्ञापन देने को लेकर एक बड़ा बयान दिया था और वही बयान उनकी पूरे देश में थू-थू करवा रहा है। खास बात यह है कि प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को नोटिस जारी किया है और इस नोटिस की खबर किसी भी नामी अखबार में नहीं छपी है। हालांकि राष्ट्रदूत अखबार ने 15 जनवरी के अंक में इस खबर को प्रमुखता से छापा है। आपको बता दें कि प्रदेश का सबसे पुराना अखबार राष्ट्रदूत डिप्टी सीएम सचिन पायलट समर्थित अखबार कहा जाता है और इसीलिए राष्ट्रदूत में आए दिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के विरोध में खबरें छपती रहती है, जिसके चलते राष्ट्रदूत अखबार को अघोषित तौर पर राजस्थान सरकार के विज्ञापन नहीं दिए जा रहे हैं। दरअसल 16 दिसंबर को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा था कि हम गालियां भी सुने और सरकारी विज्ञापन भी दें, ऐसा अब नहीं होगा। हम अखबारों की निगरानी करवा रहे हैं और देखेंगे कि सरकार को लेकर कैसी खबरें छपती है। हम करोड़ों रुपए के विज्ञापन देते हैं, लेकिन सरकार की एक खबर छपवाने के लिए हमारे मंत्री को गिड़गिड़ाना पड़ता है। और मुख्यमंत्री के इस बयान के बाद से ही जनसंपर्क निदेशालय में अखबारों की निगरानी का काम शुरू हो गया है। इसी निगरानी के चलते 2020 के विज्ञापन दरों का नवीनीकरण भी नहीं किया जा रहा है। पीसीआई ने प्रदेश के मुख्य सचिव को नोटिस भेज मुख्यमंत्री के बयान पर स्पष्टीकरण मांगा है, जिसके बाद अब पत्रकार और राजनीतिक क्षेत्र में चर्चाएं तेज हो गई है।